नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम मेलास्मा नाम की जो समस्या है उसका सबसे तेज उपचार कैसे हो सकता है उसके बारे में समझने वाले हैं। तो ये जो हेल्थ प्रॉब्लम है उसको हम सबसे पहले समझे तो होता यह है कि जो आपका चेहरा है, जो आपका फेस है, वहाँ पे भूरे या फिर काले रंग के धब्बे देखने को मिलते हैं। कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इस तरह से ये धब्बे बन जाते हैं कि जिसको हम मेलास्मा कहते हैं। फिर जब आपकी त्वचा है वो जो सूरज के किरणों के संपर्क में आती है, सनलाइट के कारण जो उसके अंदर रहे जो यूवी लाइट है उसके कारण स्किन डैमेज होती है और ये मेलास्मा की समस्या जो है वो होती है कि जिसमें स्पेशली चेहरे पर गहरे रंग के धब्बे बन जाते हैं। और जो ये समस्या होती है तो उसके कारण जो पर्सन है जिसको ये प्रॉब्लम होता है उसकी खूबसूरती पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो असर होता है। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको मेलास्मा कहते हैं कि जिसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानते हैं कि कैसे हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं ये बीमारी या फिर ये जो समस्या है उसके बारे में बेसिक में। तो उसको मेलास्मा कहा जाता है, ब्लैक स्पॉट भी कहा जाता है कि जो स्पेशली आपके चेहरे पे होते हैं और कई जगह पे ये काफ़ी डार्क हो जाते हैं और कहीं पे वो काफ़ी लाइट भी होते हैं। तो यहाँ पे जो हम देखें ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू, तो जो मेलास्मा है उसके अलग अलग टाइप है, जैसे कि एपिडर्मल मेलास्मा होता है, डर्मल होता है, मिक्स मेलास्मा होता है। तो यहाँ पे आप देखें तो ये डर्मल मेलास्मा की आप एक देख सकते हैं, एपिडर्मल की जो स्किन के अलग अलग लेयर्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग टू ये वास्कुलर हो गया। फिर सनबर्न यानी कि सूरज की किरणों से जब त्वचा जल जाती है तो उसके कारण भी इस तरह की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो होता यह है यहाँ पे कि जो हमारे पिगमेंट सेल्स होते हैं कि जिसको हम मेलानोसाइट्स कहते हैं, तो ये मेलानोसाइट कई बार क्या होता है डिस्ट्रॉय हो जाते हैं कि मान लो कि आपके ये जो स्किन है वहाँ पे आए हैं आपके मेलानोसाइट, तो ये मेलानोसाइट किसी भी तरह से जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और जहाँ पे वो डिस्ट्रॉय होते हैं वहाँ पे एक ब्लैक कलर का जो है वो दाग पड़ जाता है कि जिसको हम कहते हैं कि चेहरे पर एक बुरे रंग का धब्बा, और मेडिकल टर्म्स में ये जो समस्या है उसको हम मेलास्मा कहते हैं। तो ये होता कैसे है कि जो मेलानोसाइट डिस्ट्रॉय कैसे हो गए आपके, तो एक रीज़न है अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन, कि जब भी आपकी त्वचा, आपकी जो जो स्किन है वो सनलाइट के कांटेक्ट में डायरेक्टली आती है तो सनलाइट में जो यूवी रेज होते हैं, अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन होता है, वो आपके स्किन के ऊपर पड़ती है और वो जो मेलानोसाइट थे उनको डिस्ट्रॉय करती है और जिसके कारण ये समस्या हो सकती है। फिर अगर किसी के लाइफ में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है, तो भी ये समस्या हो सकती है। विजिबल लाइट के कारण भी हो सकता है कि अगर आप विजिबल लाइट के कॉन्टैक्ट में बार बार आते हैं, एलईडी लाइट्स के कॉन्टैक्ट में काफ़ी ज़्यादा रहते हैं तो भी मेलानोसाइट्स के ऊपर असर होती है और वहाँ पे मेलास्मा का जो समस्या हो सकती है। फिर कुछ महिलाओं में कॉन्ट्रासेप्टिव थेरेपी जो होती है, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होते हैं, उनके कारण भी ये हो सकता है। कुछ लोगों में ये जेनेटिक होता है। फिर हार्मोनल चेंजेस होता है तो भी मेलास्मा की समस्या हो सकती है। फिर जो थायराइड की जो प्रॉब्लम है, हाइपोथायरॉयडिज्म में भी ये हो सकता है। कुछ लेडीज़ में प्रेगनेंसी के दौरान ये देखने को मिलते हैं। फिर अगर आप कॉस्मेटिक्स काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं तो भी स्किन डैमेज होती है और आगे जाके मेलास्मा की समस्या हो सकती है। और स्पेशली जो यूवी लाइट जो होती है वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनती है। तो यहाँ पे मैं वीडियो के बीच में आपको एक एड ब्रेक लेके बताना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट, उसको आप, आप ऑर्डर कर सकते हैं कि जिसका नाम है बीमारियाँ और उनका उपचार, के वहाँ पे आप बहुत सारी अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखते हैं कि जैसे आज हम यहाँ पे मेलास्मा के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे ही आप बहुत सारी बीमारियाँ, उन बीमारियाँ होने के कारण क्या है, उनके लक्षण क्या हो सकते हैं, कैसे निदान होता है और कौन से अलग अलग ट्रीटमेंट के ऑप्शंस अवेलेबल है। तो ये आप कलरफुल बुक के अंदर अच्छे से डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो अब आते हैं हमारे टॉपिक पे और आगे समझते हैं उसके सिम्टम्स के बारे में। तो सिंपल उसका सिम्टम यही है कि इस तरह से जहाँ पे आपके वो जो सेल है मेलानोसाइट्स डैमेज हो जाते हैं, वहाँ पे इस तरह से काले धब्बे पड़ जाते हैं कि जिसको ब्राउन कलर के पैचेस कहा जाता है। फिर वहाँ पे हम देखें तो वो काफ़ी लार्ज एरिया कवर करते हैं, कलर उनका काफ़ी डार्क रहता है, पर ये एक जानना ज़रूरी है कि उसके कारण कोई दर्द वगैरह नहीं होता और जो आपकी स्किन है उसका डिस्कलरेशन हो जाता है। तो डायग्नोसिस कैसे होता है, तो जो एक टेक्निक है वुड्स लैम्प, उससे इसका एक डायग्नोसिस हो जाता है कि वुड्स लैम्प एग्जामिनेशन जिसको कहा जाता है। दूसरा तरीका हम देखें तो जहाँ पे ये धब्बे देखने को मिलते हैं वहाँ की जो स्किन के सैंपल लेके उसकी बायोप्सी की जाती है। फिर तीसरा हम देखें तो आपकी त्वचा के अंदर मेलानिन का जो लेवल है वो कितना है वो चेक किया जाता है कि अलग अलग जो टेक्निक्स आती है उससे आपका मेलानिन लेवल चेक किया जाता है। फिर डीप Pigmentation जो लाइट थेरेपी है उससे भी डायग्नोसिस होता है कि मेलास्मा है या फिर कोई दूसरी स्किन रिलेटेड समस्या है आपको। तो अब उसके इलाज के बारे में समझते हैं कैसे उसका उपचार हो सकता है। तो यहाँ पे हम कुछ अलग अलग जो टॉपिकल क्रीम है, जो लोशन है कि जिसको आप स्पेशली जहाँ पे मेलास्मा की समस्या हुई है आप वहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो हम यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस देखेंगे, उसमें से कोई भी एक ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हैं पेशेंट के लिए। तो सबसे पहला हम ऑप्शन देखें तो एजिडम करके जो क्रीम आती है कि जिसके अंदर हम सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो होता है एजेलिक एसिड की जो क्रीम रहती है जिसका कंटेंट रहता है ट्वेंटी परसेंट। तो वो जहाँ पे मेलास्मा हुआ है वहाँ पे पर्सन अप्लाई कर सकता है दिन में दो या दिन में तीन बार। फिर जो वाइटनिंग क्रीम आती है कि जहाँ पे जो काले धब्बे पड़ गए जिसके अंदर जो कंटेंट रहता है सिस्टियामाइन की जो क्रीम रहती है वो भी आप लगा सकते हैं। तो ये दूसरा ऑप्शन है। पहला ऑप्शन हमने देखा एजिडम, दूसरा ऑप्शन हो गया ये क्रीम। अगर ये ऑप्शन भी आपके लिए सही नहीं है या फिर यूज़ किया हुआ है तो तीसरा ऑप्शन बनता है हाइड्रोकॉर्टिसोन के क्रीम का, कि जो वन परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में अवेलेबल होती है, कि जो वहाँ पे चलो सूजन भी हो गई है, इरिटेशन हो रहा है, इचिंग जैसे भी कई बार हो रही है, या फिर जो धब्बा है उसको काफ़ी लाइट करने में ये क्रीम हेल्प करती है। फिर हाइड्रोक्विनोन की जो क्रीम आती है, मेला लाइट करके जो क्रीम है कि जो एबर्ट फार्मास्यूटिकल उसको बनाते हैं, वो भी आपके जो इफेक्टिव एरिया पे, स्पेशली जो फेस का एरिया है या फिर नेक में जहाँ पे मेलास्मा की समस्या हुई है वहाँ पे आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है उसको आप ज़रूर से PRURCHASE कर सकते हैं। बुक को PRURCHASE करने के लिए और उसका सैंपल चेक करने के लिए यहाँ पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आगे एक और ऑप्शन देखते हैं हम। तो ये एक जो प्रोडक्ट है उसका मैं आपको दिखा जाऊंगा कि जो निमलिस स्पॉट करेक्टिंग एक प्रोडक्ट है कि जो स्पेशली एक कॉन्सेंट्रेटेड सीरम टाइप के प्रोडक्ट है कि जो जहाँ पे भी आपको मेलास्मा की समस्या हुई है वहाँ पे इसको जो है वो अप्लाई करना होता है। और उसका लगाने का हम तरीका देखें तो क्या होता है कि दो या तीन बार आपको दिन में अप्लाई करना होता है और उसका जो रिजल्ट है वो आपको चार से लेकर बारह वीक तक मिलता है। अगर ये वाले ऑप्शन से भी ठीक नहीं होता तो छठा ऑप्शन उन्हीं का एक और प्रोडक्ट है जिसके बारे में हम समझते हैं कि ये वाला जो दूसरा प्रोडक्ट है तो ये भी यूज़ किया जा सकता है कि जिसकी डिटेल जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो वो भी सिमिलरली अप्लाई करना है कि जिसके साथ ये ड्रॉपर आता है और वो ड्रॉपर की मदद से आप ये जो सीरम कॉन्सेंट्रेट होता है वो जहाँ पे भी आपको ये स्पॉट्स वगैरह हुए होते हैं, मेलास्मा की समस्या हुई होती है, वहाँ पे अप्लाई करना होता है। सातवां ऑप्शन हम देखें तो विटामिन सी का सीरम भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वो वाले प्रोडक्ट से एलर्जी होती है या फिर वो आपको सूट नहीं करती तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। पर ये जो ऑप्शंस हम देख रहे हैं वहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि सबसे पहले ये देखना है कि वो जो इंग्रेडिएंट है उसकी आपकी एलर आपको एलर्जी ना होनी चाहिए, और अगर उसकी एलर्जी है तो वो प्रोडक्ट यूज़ ना करें, उसके बजाय कोई दूसरा ऑप्शन यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमेशा कोई भी प्रोडक्ट ले पर उसका जो कंटेंट होता है वो अच्छे से रीड करना यहाँ पे ज़रूरी बनता है।
तो विटामिन सी का अगर फेस सीरम यूज़ किया जाता है तो उसको दो या तीन बार दिन में अप्लाई किया जाता है, तो उससे भी अच्छा रिजल्ट मिल सकता है मेलास्मा के अंदर। और अब तक जो हमने ऑप्शंस देखे कि जिसमें क्रीम लगानी है या फिर सीरम लगानी है, बट साथों साथ आप विटामिन सी के जो चीवेबल टैबलेट्स है वो भी खा सकते हैं कि अगर वो क्रीम लगा रहा है तो क्रीम के साथ ये आप इंक्लूड कर सकते हैं कि जिसका डोज रहता है वन टैबलेट दिन में एक बार। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए तो पिगमेंटो करके एक प्रोडक्ट आती है चरक फार्मा का, तो ये भी जहाँ पे आपको मेलास्मा हुआ है वहाँ पे आप रेगुलर लगा सकते हैं कि जिससे धीरे धीरे वो समस्या जो है वो दूर हो जाएगी। ये भी एक काफ़ी इफेक्टिव ऑप्शन है आपके लिए। और दसवां ऑप्शन हम देखिए तो ट्रीटिन करके जो क्रीम है कि जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट रहता है ट्रीटिनोइन, कि जिसकी क्रीम है zero point zero twenty five percent की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है, कि वो भी दिन में दो या तीन बार आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये सभी तरीके से भी ठीक नहीं होता तो आपको जो है वो कॉस्मेटोलॉजिस्ट जो होते हैं, स्किन स्पेशलिस्ट होते हैं, जिनको ज़रूर से कंसल्ट करें कि जो ये यहाँ पे जो हम अलग-अलग जो टेक्निक्स देख रहे हैं, जैसे लेजर ट्रीटमेंट है, लेज़र वाली, और केमिकल पील्स की टेक्निक है, माइक्रो और डर्मा एब्रेशन की जो टेक्निक है, जिससे ये स्पॉट्स को निकालने में आपकी हेल्प करते हैं। बट इससे पहले जो आगे जो हमने medicine के दस ऑप्शन देखे उसको ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके ये वीडियो भी देख सकते हैं और मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहे। Good luck and all the best.